वेल, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, साथ ही साथ बेल का आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि मैं डेली टेक वीडियोस लाता रहता हूं जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को।
वेल, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक free video editing software के बारे में, जो कि दोस्तों कम्प्लीटली फ्री है एंड इसमें वाटरमार्क का कोई भी झंझट नहीं है। इसके अंदर आपको ऐसे टूल्स देखने को मिलते हैं जो कि Professional Video Editing Software में आप देखते हैं, बट वहां पर आपको पे करना होता है पैसा, बट ये कम्प्लीटली फ्री है और इसका नाम है minitool movie maker free 4.0। दोस्तों यहाँ पर आपको मैं इसकी लिंक दे दूंगा और ये देख सकते हैं इसके कुछ मेन फीचर्स बताए हुए हैं कि इसके अंदर क्या-क्या मिलता है, जैसे कि support up to 9 tracks for text and elements. And अगर आप नीचे जाते हैं तो आपको इसके और भी कुछ एडिशनल फीचर्स की आपको लिस्ट मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों इसको डाउनलोड करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर हम क्या-क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करते हैं एंड ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जहां पर जो पहली चीज है मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई वो है मूवी टेम्पलेट्स। दोस्तों यहां पर बता देना चाहता हूं कि मूवी टेम्पलेट में आप ट्रेलर लॉन्च कर सकते हैं एंड अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं कि ट्रेलर भी बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर अगर मैं नेक्स्ट करता हूँ तो आप अपने वीडियोस को सिलेक्ट करके कोई भी ट्रेलर यहाँ पर लॉन्च कर पाएंगे। तो मान के चलिए यहाँ से मैं कोई भी दो रैंडमली वीडियो ले लेता हूँ एंड ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद में ये इसे, अ, एक्सपोर्ट करेगा। अब आप देख सकते हैं कि ये ट्रेलर का आपको प्रीव्यू मिलता है जिसकी लेंथ है 1 मिनट 4 सेकेंड। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ प्री डिफाइंड यहाँ पर कुछ, अ, आपको, अ, वीडियोस दिए हुए हैं, आप यहाँ पर सब चेंज कर सकते हैं। तो देखिए अगर मैं इसे प्ले करता हूँ तो आप देखिए, अब देखिए जैसे कि यहाँ पर मिनी टूल है और अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो भी टाइटल यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं कि पहला अभी ये रनिंग है, ऑरेंज बार आपको दिख रहा है। तो यहाँ पर टेक्स्ट में अगर आपको चेंज करना है तो आप टेक्स्ट पे सिंपली क्लिक कर दीजिए एंड उसके बाद में आप अपना चैनल का या जो भी आप नाम टाइप करना चाहते हैं वो कर दीजिए। ठीक है, तो ये मैंने कर दिया। अब only4you, तो अब अगर मैं इसे प्ले करूंगा तो देख सकते हैं यहाँ पर only4you आया। ये अब जो मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया है वो चीज़ आपको यहाँ पर दिख रही है। पहले मेरा एक, अ, वीडियो आया था, बट अभी फिलहाल जो है यहाँ पर है, देखिए ये ऑरेंज बार। तो यहाँ से भी आप कोई भी वीडियो क्लिप यहाँ से ले सकते हैं, आपको इस पर टैप करना है। तो जैसे कि मैंने रैंडमली कोई भी यहाँ पर एक और वीडियो ले लिया है। अब देखिए अगर मैं इसे प्ले करता हूँ तो आप देख लीजिए कि किस तरह का प्रीव्यू आपको दिखता है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर आप अपने वीडियोस की लिस्ट को ऐड कर सकते हैं इस, अ, ऑप्शन से। तो आपका ट्रेलर फाइनली जो है बन जाएगा एक मिनट का। मैंने कुछ कुछ जगह पे लॉन्च किया है, आप देख सकते हैं पूरा प्रीव्यू।
तो यहाँ पर ट्रेलर बनाना बहुत आसान हो जाएगा। अब फाइनली बाद में इसे आपको एक्सपोर्ट कर देना है। चलिए देखते हैं, अब दूसरे फीचर की तरफ बढ़ते हैं। बट उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसका जो इंटरफेस है बहुत ही कॉमन है। यहाँ पर आपको मीडिया, मतलब कि आप जो भी वीडियोस ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं। उसके बाद जो सेकंड है Transition आप कर सकते हैं। इफेक्ट्स का पैनल आपको मिल जाता है, टेक्स्ट का पैनल मिलता है, मोशन का मिलता है एंड एलिमेंट्स का मिलता है। ठीक है, ये एलिमेंट्स है, बर्थडे केक वगैरह जो है। और अब चलते हैं यहाँ पर नीचे की तरफ, तो आप देख सकते हैं ये जो एरिया है वो है टाइमलाइन का एरिया, जहां पर आप नाइन ट्रैक्स को ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कोई भी दो वीडियोस को ऐड करता हूँ आपको एक्सप्लेन करने के लिए। दो वीडियोस को ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, सिंपली इसे नीचे टाइमलाइन में ड्रैग कर देता हूँ। ओके, ड्रैग करने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पर कि बीच में ये एरो दिया है, ये सिंपली ट्रांजिशंस के लिए है। यहाँ पर मैं आपको सिंपली एक Transition ऐड करके दिखा देता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं कि ये जो Transition है कुछ इस तरह का बीच में आएगा। ठीक है, देख सकते हैं प्रीव्यू में। अब ये तो था Transition की बात, ऐड करना बहुत ही आसान है, सिंपली आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और आप ऐड कर लेंगे। ठीक है, इसके अलावा राइट क्लिक करते हैं, यहाँ पर अगर आपको एडिट करना है तो आप एडिट भी कर सकते हैं। और ये जो है रोटेशन और स्पीड, अगर आप चाहते हैं कि क्लिप की स्पीड को इंक्रीज कर दें तो यहाँ से सिंपली आप बढ़ा सकते हैं इसको, टू एक्स करेंगे, थ्री एक्स करेंगे, जितना भी आपको करना है कर सकते हैं, स्लो कर सकते हैं। ठीक है, उसके साथ में आप रोटेशन कर सकते हैं, क्लिप को अगर रोटेट करना चाहते हैं तो वो रोटेशन भी आप कर पाएंगे। ठीक है, बट हमें रोटेशन नहीं करना। और बेसिक में अगर हम चलते हैं तो यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन एंड ब्राइटनेस को भी आप चेंज कर पाएंगे। ठीक है, तो ये देख सकते हैं कि ब्राइटनेस हमने चेंज की, बट अभी हम फिलहाल इसे 1.6 या 0 ही रखते हैं। और 3D में यहाँ पर 3D LUT में आप ब्लैक एंड व्हाइट फिल्म और ऐसे टेम्पलेट्स दिए हुए हैं जो आप ले सकते हैं, जो भी आपको करना है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं एंड बहुत इजी टू यूज़ है। ठीक है, और जैसे कि अब क्या करना है हमें, यहाँ पर भी आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं जो कि आपको बताते हैं कि आपको स्पीड करना है, स्लो करना है, फास्ट करना है, और एक चीज़ कि आप अपनी पूरी क्लिप को रिवर्स भी कर सकते हैं। ठीक है, और अगर आपको लगता है कि ये पोर्शन, इतना पोर्शन अगर आपको कट करना है, स्प्लिट कर सकते हैं इस ऑप्शन से। तो आप अगर इस पर टैप करते हैं स्प्लिट पर, तो क्विक स्प्लिट पर अगर आप क्लिक करते हैं तो ये देखिए ये ऐड निकल जाएगा और आप इसको सिंपली डिलीट कर सकते हैं स्प्लिट करने के बाद में। ठीक है, तो और दूसरा जो ऑप्शन है, आप जो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखता है वो है फुल स्प्लिट का। तो फुल स्प्लिट में क्या होगा कि आपको यहाँ पर जो है पूरा पैनल मिल जाएगा। आप जहां जहां से जिस पोर्शन को भी स्प्लिट करना चाहेंगे उसे आप सिलेक्ट करके एक ही बार में कर पाएंगे। ठीक है, तो ये अच्छी बात है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रांजिशंस में 97 आपको मिलते हैं, एडवांस में ये सारे आपको मिल जाते हैं, आप एक एक करके ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं इफेक्ट पैनल की, तो अब ये वीडियो आप देख सकते हैं। ठीक है, अभी मैं रीसेट कर देता हूँ क्लिप को यहाँ से। अब अगर मैं ये वाली जो चीज़ है इसको अगर ऐड करता हूँ यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं कि तुरंत ही आप कोई भी यहाँ पर फिल्टर को अप्लाई करेंगे और आप तुरंत ही इस पे देख सकते हैं कि चेंज आ जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं टेक्स्ट की। अब टेक्स्ट में दोस्तों यहाँ पर आप सिंपली इसे ऐड कर दीजिए, टाइमलाइन में ड्रैग कर दीजिए एंड ड्रैग करने के बाद में आप अपना नाम यहाँ पर टाइप कर सकते हैं जो भी आपको करना है। ठीक है, यहाँ पर आपको एक बॉक्स मिल जाएगा अपडेट करने के लिए, तो यहाँ पर मैं सिंपली टाइप कर देता हूँ hello how are you, means ये आपको एक्सप्लेन करने के लिए है। यहाँ पर आप इसका कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं, ओपेसिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, इसका जो है बोल्ड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इसके फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप जो है इसकी जो साइज़ है, जो थिकनेस है वो भी आप चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। अब बात करते हैं मोशन की। ठीक है, ये फीचर स्पेशली मुझे बहुत अच्छा लगा, बट ये एक्सप्लेन करने के लिए मैं एक नए फुटेज को लेता हूं जहां पर आप देख सकते हैं पैन डाउन होगा, पैन अलोंग। ये देखिए, अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रीव्यू की ऊपर से नीचे की तरफ आपकी क्लिप आएगी। ठीक है, तो मैं इसे आपको एक एग्जांपल के थ्रू एक्सप्लेन करता हूं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक वीडियो ली है। अब ये वीडियो देखिए आप, बहुत ही प्लेन वीडियो है, ना कोई इसमें मूवमेंट है। ठीक है, लेकिन अगर आप इस वीडियो में मोशन को ऐड करते हैं तो मैंने फाइनली इसको ड्रैग कर लिया है और आप अगर इसका प्रीव्यू देखते हैं तो आप देख सकते हैं कि कैसा आपको दिखेगा। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से नीचे ये जाएगा एंड पैन डाउन होगा, जो कि एक मोशन दे देता है, एक इफेक्ट दे देता है एंड देखने में ये काफी कूल लगता है। ठीक है, और इसके अलावा यहाँ से आप कई चीजें कर सकते हैं, ऑडियो वगैरह ऐड कर सकते हैं, speed again, rotation and basic में आप फ्लिप, रोटेशन में यहाँ पे फ्लिप का ऑप्शन भी मिल जाता है, बेसिक में आप अगेन यहाँ से जो भी चीजें करना चाहे वो कर सकते हैं। नाउ बात करते हैं एलिमेंट्स की। अब ये एलिमेंट्स में आप अगेन यहाँ से कुछ चीजें ऐड कर सकते हैं। आ, मुझे कुछ बहुत ज़्यादा ये खास नहीं लगती, बट अगर आप चाहते हैं तो कर सकते हैं। ठीक है, तो एक मैंने ले लिया face with tears of joy, right. इसको बड़ा कर देते हैं और देखते हैं कि आपको किस तरह का प्रीव्यू दिखता है।
तो ये देखिए, तो एनिमेशन है इसमें एलिमेंट्स में, ठीक है। अब एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो अगर मैं एक्सपोर्ट पर टैप करता हूँ, यहाँ पर सेटिंग में जाके आप बेस्ट कर सकते हैं एंड 4K तक के वीडियोस को आप इंपोर्ट कर सकते हैं, राइट। ओके करते हैं एंड यहाँ पर आपको फॉर्मेट भी डिफरेंट मिल जाते हैं, A V I, M O V, W M V, जो भी आप करना चाहें यहाँ से आप टाइटल वगैरह दे सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दो, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए।